Jai hind साथियों, स्वागत है आप सभी का अपनी YouTube channel free knowledge 1998 पर। साथियों, आज Indian Army की ओर से एक और एआरओ का नोटिफिकेशन जारी हुआ है। यह नोटिफिकेशन जो है मिज़ोरम वालों के लिए है। साथियों, यदि आप एआरओ Aizawl Mizoram से बिलोंग करते हो या आपका जो डिस्ट्रिक्ट है एआरओ Aizawl Aizawl में आता है तो आप इसके लिए एलिजिबल हो। साथियों, आप सभी के लिए बहुत ही अच्छी गुड न्यूज़ है। आपकी जो रैली है उसकी डेट आ गई है। आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा भाग लीजिएगा और तैयारी आपकी जारी रखिएगा, क्योंकि आपके लिए बहुत ही अच्छा खुशखबरी का माहौल है ये कि आपके लिए एआरओ का नोटिफिकेशन जारी हुआ है आपके डिस्ट्रिक्ट का। साथियों, आप मेरे वीडियो पर शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहिएगा। मैं आपकी इस नोटिफिकेशन की पूरी जानकारी ए टू जेड जानकारी अपने इस वीडियो पर देने वाला हूं। साथियों, यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करिएगा और साथियों बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा ताकि Army की ऐसी अपडेट आपके सही समय पर मिलती रहे। साथियों, आपको स्क्रीन पर एआरओ Aizawl Mizoram का जो नोटिफिकेशन दिख रहा होगा ये इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। साथियों, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हो, यहाँ पर आपका ग्राउंड का वेन्यू भी दिया गया है कि आपका जो भर्ती है वो कौन से ग्राउंड में होना है। आपका जो ग्राउंड है दोस्तों, राजीव गांधी स्टेडियम मॉलपोई Aizawl Mizoram में आपका जो ग्राउंड होना है। साथियों, यदि आप मिज़ोरम डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हो, आपके जो मिज़ोरम एआरओ में जो जो भी डिस्ट्रिक्ट आते हैं, यदि आप इसमें आते हो तो आप भारी से भारी मात्रा में इसमें पार्टिसिपेट कीजिएगा, क्योंकि आपके लिए बहुत ही अच्छा सुनहरा मौका। आप देख रहे हो कि बहुत ही कम भर्ती आ रही है और जिसके एआरओ की भर्ती आ रही है, आप सभी के लिए बहुत ही अच्छा मौका है आपको Indian Army में जाने का। ठीक है साथियों, मैं आपको बता दूं कि आपका जो इसका फॉर्म अप्लाई होना, रजिस्ट्रेशन जो डेट अप्लाई होना है साथियों, वो आपका है 19 मार्च से 17 अप्रैल तक आपका जो है रजिस्ट्रेशन चालू रहेगा। साथियों, जो आपका जो रैली इसमें होने वाला है, आपका जो रैली होगा 1 मई से 8 मई के बीच में आपका रैली चलने वाला है। और साथियों, आपका जो एडमिट कार्ड है वो 26 अप्रैल तक आपका एडमिट कार्ड भी जारी कर दिए जाएंगे। ठीक है साथियों, ये तीनों डेट मैंने आपको बता दिया हूँ। एक बार और आपको याद दिला दूँ कि आपका जो रैली है वो 1 मई से 8 मई के बीच में चलने वाला है और आपका जो फॉर्म अप्लाई किया जाएगा 19 मार्च से 17 अप्रैल तक आपके फॉर्म अप्लाई किए जाएंगे और जो आपका जो एडमिट कार्ड वो 26 अप्रैल तक जारी हो जाएंगे। अब साथियों, मैं इसमें आप पोस्ट की बात कर लेता हूं तो आपको सबसे पहले इसमें पोस्ट देखने को मिलने वाली सोल्जर जनरल ड्यूटी की, मतलब Gd की पोस्ट देखने को मिलने वाली है। इसमें जो आपका एज का क्राइटेरिया रहने वाला है सत्रह साढ़े सत्रह से इक्कीस ईयर तक रहने वाला है। और इसमें जो आपका एज काउंट किया जाएगा 1 अक्टूबर 2000 से 1 अप्रैल 2004 के बीच में। और आपका जो हाइट होने वाला है 160 सेंटीमीटर होने वाला है और आपका चेस्ट जो है seventy seven plus five impression रहने वाला है। और वेट की मैं आपको बात करूँ दोस्तों, आपका एज के हिसाब से वेट लिया जाएगा। मैं आपको लास्ट में बता दूंगा कि कैसा आपका वेट लिया जाएगा करके। सेकंड जो पोस्ट आपको देखने को मिलने वाली है, इसमें आपकी जो पोस्ट है सोल्जर टेक्निकल की है। इसमें साथियों आपका जो एज है साढ़े सत्रह से तेईस ईयर तक लिया गया है, लिया जाएगा। और साथियों आपका जो एज काउंट किया जाएगा 1 अक्टूबर 1998 से 1 अप्रैल 2004 के बीच में काउंट किया जाएगा। और आपका जो हाइट लिया गया है एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर हाइट लिया गया है और चेस्ट आपका सब ट्रेड में एक से लिया गया है। ठीक है साथियों, और जो नेक्स्ट ट्रेड आपकी जो है सोल्जर ट्रेडमैन टेंथ पास के लिए है। इसमें आपका जो एज रहेगा सेम रहेगा आपका सोल्जर टेक्निकल में, और इसमें साढ़े सत्रह से तेईस ईयर तक और उन्नीस सौ अंठानबे से दो हज़ार चार के बीच में एज काउंट किया जाएगा। और आपका हाइट इसमें चेंज किया गया एक सौ साठ सेंटीमीटर और चेस्ट आपका सेम रहने वाला है। ठीक है साथियों, और जो एक और ट्रेड आपको देखने को मिलने वाली है वो है सोल्जर ट्रेडमैन की, जो आपको एट्थ पास के लिए है। ये टेंथ पास के लिए और एट्थ पास के लिए। इसमें भी आपका जो सेम आपका जो हाइट और चेस्ट और जो डेट ऑफ बर्थ सेम लिया गया है। साथियों, आपको इसमें नर्सिंग की ट्रेड देखने को नहीं मिलेगी, इसमें आपको ओनली सोल्जर जनरल ड्यूटी की है, टेक्निकल की और ट्रेडमैन की ट्रेड देखने को मिलने वाली है। ठीक है साथियों, एक और मैं आपको बात बता दूं कि यदि आपके फादर या ब्रदर इस Army में है तो आपका रिलेशनशिप का सर्टिफिकेट होगा, उसको आप ले जाइएगा, इसमें आपको हाइट, चेस्ट और वेट में छूट देखने को मिलने मिलेगी। अब मैं ग्राउंड की बात कर लेता हूँ साथियों, आपको सभी को पता होगा आपका ग्राउंड 1.6 किलोमीटर रहता है और जो कि तो साथियों यदि आप 5.30 सेकंड में इसको क्वालिफाई करते हो तो आपको फर्स्ट ग्रुप में रखा जाएगा और 60 मार्क्स दिए जाएंगे। और साथियों यदि आप 1.6 किलोमीटर 5.45 सेकंड में क्वालिफाई करते हो तो साथियों आपको सेकंड ग्रुप में रखा जाएगा और आपको ओनली 48 मार्क्स दिए जाएंगे। ठीक है साथियों, तो मैं आपसे आशा करता हूँ साथियों आप इसको 5.30 सेकंड मतलब फर्स्ट ग्रुप में ही क्वालिफाई करें ताकि आप 60 मार्क्स ले सकें। और साथियों आपको पता होगा कि आप जितने पुलअप्स मारेगा आपको उतने मार्क्स दिए जाएंगे। उसके बाद आपका जिग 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 जैक होगा और आपका जंप किया जाएगा। ये जानकारी थी दोस्तों। और एक और मैं आपको याद दिला दूं कि इसमें आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लगना है। साथियों मैं इसका वीडियो एक और बना दूंगा और अभी मैं आपको बता दे रहा हूँ कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लगने वाले हैं। इसका एक और अच्छे से वीडियो मैं आज जल्दी लेकर आने वाला हूँ। आपका जो एडमिट कार्ड लगने वाला है, फोटोग्राफी लगने वाला है, एजुकेशन सर्टिफिकेट लगने वाला है और मूल निवास प्रमाण पत्र, कास्ट सर्टिफिकेट लगने वाला है, कास्ट सर्टिफिकेट और रिलीजियन सर्टिफिकेट, स्कूल का सर्टिफिकेट, टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट रहती है साथियों। और आपका जो कैरेक्टर सर्टिफिकेट, चरित्र प्रमाण पत्र लगने वाला है, अनमेरिड सर्टिफिकेट। साथियों सब लोग अनमेरिड रहते हैं, तेईस साल तक किसी की शादी नहीं होती है, तो मतलब इसका कोई ज़रूरत नहीं है, यदि आप बनवाना चाहो तो बनवा सकते हो। ठीक है साथियों, इसके बाद रहता है रिलेशनशिप सर्टिफिकेट। साथियों यदि आप S T S T S C या फिर आपके पास आपके भैया या आपके पिताजी Army में होंगे तो वो वाला रिलेशनशिप सर्टिफिकेट आपको लगने वाला है। यदि साथियों एनसीसी है तो एनसीसी सर्टिफिकेट, स्पोर्ट्स है तो स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट लेकर जाइए, ना भूलिएगा, क्योंकि आपको इसमें Army में छूट दी जाती है। ठीक है साथियों, अब इसके बाद आपका एफिडेविट ये ले जाना बहुत ही ज़रूरी है आपको, इसके नोटरी होता है, एफिडेविट ले जाना बहुत ही ज़रूरी रहता है। और एक आपका जो पहचान पत्र के लिए आधार कार्ड या फिर वोटर आईडी कार्ड या पैन कार्ड होना बहुत ही ज़रूरी है। ठीक है साथियों, ये पूरी जानकारी थी। और एक और भी सूचना मैं आपको बता दूं साथियों, यह जो भर्ती हो रही है कोविड नाइन्टीन में चल रही है। ठीक है साथियों, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हो, कोविड मेंसुरेशन करके, मेंसुरेस करके, है ना। तो साथियों सबसे पहले आपको यहाँ पे दिया हुआ है नो रिस्क सर्टिफिकेट आपको ले जाना है, अटैच जरूर करना है इसमें, ठीक है साथियों। नो रिस्क सर्टिफिकेट आपको बनवा लेना है भर्ती में जाओगे तो। और सेकंड है personal face mask, glove and hand sanitizer, ये दो चीज़ आपको लेकर बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। यदि आपके पास नो रिस्क सर्टिफिकेट नहीं है तो आप प्लीज़ बनवा लीजिएगा जल्द से ही। और साथियों यदि आपको और कोई प्रॉब्लम जाती है तो आप यहाँ पे हेल्पलाइन नंबर दिया हुआ है, आप इस हेल्पलाइन नंबर पर कॉल कर सकते हो। और आप जो भी आपको परेशानी या दिक्कत जाती हो तो इस पर कॉल लगाकर अपनी परेशानी को आप सुलझा सकते हो। तो साथियों ये इसका नोटिफिकेशन था पूरा, मैंने आपको ए टू जेड इसकी पूरी जानकारी दे दी है। यदि आपको जो भी डाउट होता है तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स पर अपने जा अपने परेशानी मुझे बता सकते हो। और साथियों नीचे मैं अपने व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक भी दे रहा हूँ, उसमें आपको ज्वाइन कर लीजिएगा ताकि आपको कोई परेशानी हो तो आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा, उसमें अपनी प्रॉब्लम्स को शेयर कीजिएगा। साथियों यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हम हमारे चैनल पर T A army, Indian army और इसके पेपर हम अपने चैनल पर लाते रहते हैं। तो साथियों हम चाहते हैं कि आप सभी अच्छे से तैयारियाँ करें Indian Army की, और आपकी जो भी भर्ती आती है तो आप एक भी उसको मिस ना करिएगा, क्योंकि इतना अच्छा सुनहरा मौका आपको आज कभी नहीं मिलेगा। ठीक है साथियों, Jai hind, बेस्ट ऑफ लक।